करता हूँ। वेक्टर्स की जो multiplication होती है वो कहाँ पे यूज़ होती है? बेसिकली जब आप कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क देखेंगे और कंप्यूटर विजन के अंदर मूव करेंगे ना, तो वहाँ पे जब आप एक तस्वीर का matrix लेके आते हैं, उस matrix को एक कर्नल के साथ मल्टीप्लाई करते हैं और उनकी प्रोडक्ट को वहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। सो बेसिकली बड़ी डायमेंशन से छोटी डायमेंशन में आने के लिए यूजुअली यू मल्टीप्लाई और you have the product of vector with matrices या मैट्रिसेस। अब वो जो है वो क्यों हमें हेल्पफुल होती है? वो बड़े कम्प्लेक्स डेटा को लीनियर डेटा के अंदर ट्रांसफॉर्म करने के लिए, यानी कि कम्प्लेक्स डेटा को एक इक्वेशन के अंदर ट्रांसफॉर्म करने के लिए। और वो जो इक्वेशन होती है वो बेसिकली तस्वीर को ट्रांसलेट कर रही होती है। फॉर एग्जांपल एक साइड पे मेरे पास एक बिल्ली की तस्वीर है, इसको मैं अगर इक्वेशन में लिख सकूं या एक मॉडल में लिख सकूं या मैं बता सकूं कि ये एट बाई एट की तस्वीर है, वहाँ वहाँ पे इसकी ये ये वैल्यू आएंगी, वो हमारे पास एक matrix आता है। और matrix को फर्दर आप एक इक्वेशन में लिखते हैं तो इसका मतलब है तस्वीर को ट्रांसलेट कर दिया आपने इक्वेशन में। और यही जनरेटिव आई के अंदर चल, ए आई के अंदर चल रहा है और ए आई के अंदर कंप्यूटर विजन के अंदर यही सारी साइंस चल रही है। होपफुली आपको समझ आ गई।